तरसे उनको अपियंका गांधी को लगाए गया है ठीक है तो सभी अपने अपने दाव पेच यहां पर लगाने में लगे हैं लेकिन राजीव जेटली सीधे तोर पर अगर आपका वोट इंटाक्ट रहता है अगर गया जाट वोट लिपेंड करेगा कि अब जाट वोटों में जो कि कॉंक्रिस का कोर्ड वोटर रहा है उसमें कितना बिखराव होता है तो आपके लिए जरूर फायदा हो सकता है अब सारी बात इसी पर आ गई है अगर वो उसका लाबारती है तो भारती जनता पार्टी के बारे में फुद ही परचार करता है भारती जनता पार्टी के बारे की नीतियों को तो जनता में पहुंचाने के लिए मुझे लगता सबसे बहतर माध्य हम होता है हम उसी के भरोसे रहते हैं क्योंकि हमने जो डिलीवर किया है आप देखें इंटर्स्ट्रक्चर डिलप्मेंट के तोर पर देखिए ब्रेश्टाचार मुक्त परशासन और शासन हमने दिया है ये अंतिम व्यक्ति जो खतार में खड़ा उसको इस बात का है है और जो भी व्यक्ति किसी भी कास्ट कम्यूनिटी से आता है जिसको इस बात का बेनिफिट मिला वो भारती जनता बाटिक प्रती अपना चुकाव रखता और भारती जनता बाटी को ही अपना मेंडेट देथ सबसे पहली बात इस परदेश के अंदर सुरक्षा की गरंटी अगर कोई ले सकता है तो वो भी केवल भाचपा ही सरकार ले सकती 2014 से लेकर 2024 तक आप देखिए भाचपा की सरकार के साथ अर्याणा प्रदेश की जनता रही है और उन्हें मालूम है कि इस जो डिलेप्मेंट है जो विकास है इस गती को रुकने नहीं देना है और वो गती क कोई और तेज बढ़ा सकता है तो भी भाचपाई बढ़ा सकता है तो हमें इस गुड़ा भाग में नहीं पढ़ना कि घैर जाट रूजाट वाले हमने के लिए देखना है कि हमने जो डिलिवर किया है उसका रिजल्ट हमें मिले और हमने मेहनत करी है लगबक 10 साल तक और 10 सा लाल खटर कर रहे थे उन्हें उन्हें तो आपने लास मुमेंट पर चुनाव से ठीक पहले हटा दिया तो एक प्रमार तो आप नहीं दे दिया लोगसबा का चुनाव करीब था लोगसबा के चुनावों में हमें एक बड़े चेहरों की जुरूरत थी हर्याणा परदेश के अंदर इसलिए करनाल से लोगसबा जो है मनुराल खटर जी को रड़वाया गया और आप देखिए उस लड़ने के बाद भी आज बहुत भारी तक में जगा नहीं दी जाती पर राजीव जी फिर ये सवाल करें सबकी सबकी अपनी भूमी का सभी एक मंच पर नहीं आ सकते हैं उन्होंने जिलावाइस विदान सबावाइस लगभग एक दिन के अंदर वीच-बीस रेलिया कर रहे हैं हूं पर बुद्ध सम्मीलन कर रहे हैं जनता से मिल रहे हैं उनकी अपने प्रोग्राम चल रहे हैं तो उनको मुझे लगता नहीं कि किसी ऐसे मंच की जुरॉत है वो जहां जाते हैं मंच खुदी सजाले लगने राजीव जी 1419 से थोड़ी डिफेंट सिच्वेशन इस बार हो गई है क्योंकि हर बात पर डिफ अब नहीं जी ने तो नेतियां बनाई हैं इस परदेश के लिए जिसको आप बार बार कोट कर रहे हैं परिवार पर चांग दिके पोटल एक ऐसी वेवस्ता है इसमें कई वर तकनीकी खामियां आया जाती है बहुत छोटी छोटी मैक्रो लेवल की लेकिन इसको विपक्ष म मेरे मॉबाइल के उपर हो ली चाहिए अगर वो एप बेस्ट यह सॉफ़वेर बेस्ट सर्विसस अब शुरू कर रहे हैं तो उसका इवेंचुली बेनिफिट किसको मिलें लॉंग टरंप में आप देखिएगा यही पोटल जो है हर्याना परदेश की जंता के लिए कारगर साबित होंगे हर्याना के युवां के लिए कारगर साबित होंगे और यही कॉंग्रेशी लीडर्स इसी पोटल का इस्तमाल करते हुए अपनी सुविदां को लेते वे नजर आएंगे तो एक एची बहतर वबस्ता उन्होंने बनाया है उसका विपक्ष ने दुश परचार और दुश परचार में अगर मैं इस बात को भी ले लो याज देखे पैंशन आपके मोबाइल के अंदर फ्लैश होती है मैसेज के माध्य हम से पहले इसी पैंशन को लेने के लिए आपको लाइनों में लगना पड़ता था लेकिन पैंशनर सो नराज है ओपेस को बदल के य ने ने आपने मिक्स कर दisen की बात कर रहा हूं तो बृदी पैंशन की बात कर रहा हूं मैं महिलाओं को मिलने वाली पैंशन की बात कर रहा हूं अभ आया आते हो o ps के ओपर OPS एक ऐसी विवस्था है जिस विवस्था के चलते देखिए अभी इन्होंने मैनिफेस्टो बनाया पांसो रुपे में सिलेंटर देंगे हम तो देखी रहे हैं आलड़ी उजुला योजुना के तहट लेकिन एभी एक विवस्था ऐसी है कि इन्होंने OPS को लागू करने की बात करी जो हिमाचल के अंदर सरकारी के रमचारियां उनको तंखा नहीं मिल रहे हैं मुख्यमंत्री खुद कह रहे हैं कि मैं अपना सिलेंडर भाहर रख दूँगा घर के एक फुद लुकणिया बुनके चुनके लाँगा चूला जलाँगा उस पर इखाना बनाँगा तो आप सोचे जब मुख्यमंत्री के बात सिलेंडर नहीं होगा जिस परदेश के अंदर माचल में अभी तक नहीं हुआ तो आपने किसानों के आए दोगुनी करने के विरोजगारों को युवाओं को नौकरी के आपने किये थे ना उसी को तो मुद्दा बना रहे है पुरा विपक्ष दीपक जा यहां तो सब देने की कोशिश हो भी रही है प्रयास भी हो रहे है आपने तो जहां वादा किया महां तो